Teen Machiliyon Ki Kahani. लेखक कथा वाचक Sreejan Cheela, seventh A, Geetanjali Devashray. समय की बात है, एक तालाब में तीन बड़ी मछलियाँ रहती थी। इन तीनों मछलियों में आपस में घनिष्ठ मित्रता थी, परंतु इन तीनों में एक अलग ही तरह का कौशल था। पहली मछली बहुत बुद्धिमान थी। वह जो कुछ भी करती थी सोच समझकर करती थी। दूसरी मछली बहुत हंसमुख, बुद्धिमान और बड़े काम की थी। वह हमेशा किसी भी समस्या के समाधान के लिए अप, अपने तेज दिमाग को उपयोग करती थी। तीसरी मछली को भाग्य पर बहुत भरोसा था। उसका यह विश्वास था कि जो भी होना होता है वह होकर ही रहता है, उसे उस कोई भी बदल नहीं सकता। एक दिन तालाब के किनारे पानी में खेलते समय पहले मछली ने मछुआरे के बात सुनी। एक मछुआरा दूसरे मछुआरे से बोला, यहाँ तालाब अच्छी मछली से भरा हुआ है, कल हम यहाँ आकर मछली पकड़ेंगे। यह बात सुनकर मछली अपने मित्रों के पास जा जा पहुँची और सब कुछ बात दिया जो उसने सुना था। चलो हम इस नाले के रास्ता होकर इस तालाब को छोड़कर किसी और तालाब को चले जाते हैं, मछली बोली। दूसरी मछली बोली, मैं यहाँ तालाब नहीं छोड़ूँगी। मछुआरे आने के बाद मैं अपने आप बचाने का कोई तरीका ढूंढ लूँगी। तीसरी मछली बोली, मैंने अपना पूरा जीवन इस तालाब में ही बिताया है, मैं यहाँ तालाब नहीं छोड़ूँगी, क्योंकि उसे अपना किस्मत पर भरोसा था। पहली मछली किसी भी संकट में फंसना नहीं चाहती थी। उसने तुरंत नई तालाब की खोज में वह तालाब छोड़ दिया। अगले सुबह मछुआरे आए और उन्होंने जाल डाल दिया। दोनों मछलियों जाल में फंस गए। दूसरी मछली जाल से बाहर निकलने का उपाय सोचने लगी। उसने स्थिर होकर मर जाने का नाटक किया। मछुआरा ने उसे दूसरी मच, मरी मछलियों के साथ पानी में फेंक दिया। जबकि तीसरी मछली जो अपनी तकदीर पर भरोसा रखी थी, जाल के अंदर फंसी रही। अचानक एक मछुआरा जाल से निकालते समय उसे मार डालता है।
इस प्रकार तीनों मछलियाँ अपनी सोच के अनुसार अपनी ज़िंदगी का रास्ता खुद चुनती है। सारांश, जो जैसा सोचता है वो वैसा ही बनता है।